Namaskar Doston, Ram मंदिर के उद्घाटन में Sonia Gandhi और Mallikarjun Kharge शामिल नहीं होंगे। congress ने सोशल मीडिया पर बाकायदा एक लेटर शेयर किया है जिसमें उन्होंने राम मंदिर के उद्घाटन में न जाने के फैसले का कारण भी बताया है। congress का कहना है कि धर्म निजी मामला होता है, लेकिन BJP ने इस मंदिर के उद्घाटन कार्यक्रम को आरएसएस और BJP का इवेंट बना दिया है। दोस्तों, आपको बता दें कि congress ने सोशल मीडिया पर जनरल सेक्रेटरी कम्युनिकेशन जयराम रमेश के हवाले से ये लेटर जारी करके राम मंदिर में जाने का निमंत्रण ठुकराने का कारण बताया है। उसमें उन्होंने लिखा है कि पिछले महीने congress प्रेसिडेंट और राज्यसभा में विपक्ष के नेता Mallikarjun Kharge, Congress पार्लियामेंट्री पार्टी की चेयरपर्सन Sonia Gandhi और लोकसभा में congress पार्टी के लीडर अधीर रंजन चौधरी को राम मंदिर के उद्घाटन समारोह में शामिल होने का निमंत्रण मिला था। भगवान राम हमारे देश के करोड़ों लोगों के पूजनीय हैं, धर्म एक निजी मामला है, लेकिन भाजपा आरएसएस ने अयोध्या के मंदिर को एक पॉलिटिकल प्रोजेक्ट बना दिया है। भाजपा और आरएसएस के नेताओं की तरफ से अधूरे मंदिर का उद्घाटन जाहिर तौर पर चुनाव में फायदा पाने के लिए किया जा रहा है। लिहाजा सुप्रीम कोर्ट के 2019 के फैसले का पालन करते हुए और उन करोड़ों लोगों की आस्था का सम्मान करते हुए Mallikarjun Kharge, Sonia Gandhi और अधीर रंजन चौधरी ने भाजपा और आरएसएस के इस इवेंट का निमंत्रण ससम्मान ठुकरा दिया है। दोस्तों, इस लेटर के साथ congress ने अपने नेताओं को राम मंदिर के उद्घाटन में जाने से भी मना कर दिया है। तो वहीं भाजपा के तमाम जो नेता हैं और भक्त लॉबी है वो congress को हिंदू विरोधी साबित करने में लगी हुई है। BJP की केंद्रीय मंत्री स्मृति ईरानी ने भी इस पर अपना बयान दिया है। वो कहती हैं कि पहले congress ने सुप्रीम कोर्ट में दस्तावेज दाखिल करके भगवान राम के अस्तित्व को नकार दिया था और अब उन्होंने प्राण प्रतिष्ठा का निमंत्रण ठुकराया है। congress की अगुवाई में इंडिया गुट के नेताओं ने हमेशा ही सनातन धर्म का विरोध किया है। निमंत्रण ठुकराना सनातन के लिए उनकी नफरत को दिखाता है। वहीं भाजपा नेता नलिन कोहली कह रहे हैं कि congress ने पिछले कुछ दशकों में राम मंदिर के लिए कोई कदम नहीं उठाया है। उन्होंने भगवान राम के अस्तित्व को नकार दिया और सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई में देरी की। इसलिए congress पार्टी का आधिकारिक तौर पर यह कहना है कि वो राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा में शामिल नहीं होंगे। इसमें कोई आश्चर्य नहीं होना चाहिए। हालांकि दोस्तों, राम मंदिर की इस इवेंटबाजी का विरोध सिर्फ विपक्ष ही नहीं कर रहा है, बल्कि हिंदू धर्म के इन चारों शंकराचार्यों ने भी अयोध्या जाने से इनकार कर दिया है और वही कारण बताया है जो congress बता रही है। तो क्या ये भी सारे के सारे हिंदू विरोधी हो गए? उनका भी यही कहना है दोस्तों कि ये सब सिर्फ और सिर्फ चुनाव की वजह से हो रहा है, जल्दबाजी में किया जा रहा है, जबकि अभी तक राम मंदिर का पूरा निर्माण ही नहीं पूरा हुआ है। वो एंटी मोदी नहीं है पर एंटी शास्त्र भी नहीं होना चाहते हैं। ये सब हिंदू धर्म के रीति रिवाज से नहीं हो रहा है, इसीलिए उनका विरोध जायज है। खैर, अगर देखा जाए तो congress के इस उद्घाटन में न जाने का पार्टी पर बुरा प्रभाव जरूर पड़ेगा, लेकिन फिर भी congress ने इतना बड़ा फैसला लिया क्योंकि धर्म की इवेंटबाजी का हिस्सा वो नहीं बनना चाहते थे। इस पर आपका क्या कहना है हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।